बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ MGT501 Human Resources Management का मिड टर्म के तीन करंट पेपर्स शेयर करूंगी। ये इस मंथ जून के 2023 के करंट पेपर्स हैं। इनको देख के आपको आइडिया हो जाएगा कि आपका पेपर किस टाइप का आएगा, कहाँ से आएगा, कितने क्वेश्चंस होंगे, नंबर्स की क्या सेटिंग होगी। और मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि जो टिप्स मैं आपको बताऊंगी कि आपने कहाँ कहाँ से इसके पेपर की तैयारी करनी है, अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो आपका बहुत अच्छा सीजीपीए आएगा। यकीन जाने ये सब्जेक्ट थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर हम इसे फोकस के साथ पढ़ें तो ये सब्जेक्ट आसान हो सकता है। MGT503, MGT501 मुश्किल तरीन सब्जेक्ट्स हैं जो इनको एक बार में ना पास कर सके, ख़ास करके MGT501। अगर इसको एक बंदा एक बारी में ना पास कर सके तो उसे लाजमी दूसरी और तीसरी बारी लगानी पड़ती है, क्योंकि ये गिफ्ट के तौर पे फिर यूनी साथ में दे देती है दूसरी और तीसरी बारी। चलें इसको हम पढ़ेंगे, इंशाल्लाह ये बहुत आसान हो जाएगा। इसके टोटल 27 MCQs आएंगे, जिसमें से 22 आपको अटैम्प्ट करने होंगे और 5 की चॉइस दी जाएगी। तीन शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे, दो आपको अटैम्प्ट करने होंगे, एक की चॉइस होगी और थ्री थ्री मार्क्स का एक शॉर्ट क्वेश्चन होगा। सेम एज it is तीन लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे, दो आपको अटैम्प्ट करने होंगे, एक की चॉइस होगी और फाइव फाइव मार्क्स का एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि जो हमारा 22 मार्क्स का पेपर है ये कहाँ से आता है। मीन्स के टोटल 38 मार्क्स का पेपर होता है, जिसमें से 16 मार्क्स का पेपर आपके शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन का होता है और जो बाकी 22 मार्क्स का पेपर है ये आपका ऑब्जेक्टिव में से होता है। तो ये MCQs कहाँ से आती हैं? मैंने दो बहुत से स्टूडेंट्स को कहते हुए सुना है कि इसका पेपर पास्ट पेपर में से आता है। अरे नहीं, मैं लिख के देती हूँ यहाँ से कि इसका पेपर पास्ट पेपर में से नहीं आता। ये MGT का सब्जेक्ट है, इसमें कंडीशंस के थ्रू, एग्जाम्पल्स के थ्रू, सिनेरियोज़ के थ्रू पेपर्स पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये तब भी मुमकिन है, ये आपको तब ही आ सकता है अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ये पास्ट पेपर में से बिल्कुल भी नहीं आता, इसकी मैं आपको गारंटी देती हूँ। आप जस्ट अपने हैंड आउट्स को रीड करें। ओके, एक और बात, जब भी आपको पता है कि जब मैं आपके साथ क्विज़ की या असाइनमेंट्स की वीडियो शेयर करती हूँ तो मैं साथ में लाजमी कहती हूँ कि इसका कॉन्सेप्ट यहीं से क्लियर करें, एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल होगा। यकीन जाने 25 टू 30% पेपर आपके क्विज़ में से और असाइनमेंट के क्वेश्चन के बीच में से आते हैं। अभी मैं आपको साथ में इसका प्रूफ भी बताऊँगी। अब वो बिल्कुल सेम वैसी वर्डिंग तो नहीं रखते, मीन्स कि अगर कोई क्वेश्चन आपसे क्विज़ में पूछा गया है तो उसकी वर्डिंग चेंज कर देते हैं। अगर जिस तरह के एचआर मैनेजर के बारे में आपको क्विज़ दिया गया है, ठीक है, तो कि उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। अब जो क्वेश्चन दिया जाएगा वो तीन मार्क्स का क्वेश्चन उसके टॉपिक के बीच में से कोई दूसरा बना के दे दिया जाएगा, या हो सकता है कि उसी की वर्डिंग चेंज करके आपको MCQs बना के दे दिया जाए, या उसी टॉपिक के बीच में से कोई दूसरा MCQs बना के दे दिया जाए। तो ये छोटी छोटी टिप्स हैं, इनको फॉलो करेंगे तो आपका इस सब्जेक्ट में बहुत अच्छा CGPA आएगा। ये जो अभी आपके साथ मैं तीन करंट पेपर्स शेयर करूँगी, आपको देख के अंदाज़ा हो जाएगा कि सब्जेक्ट है आसान है, लेकिन जस्ट इसमें हमें अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने की ज़रूरत है। और अगर आपको अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं तो आपको ये पास्ट पेपर्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, किसी की भी फाइल्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, कोई नोट्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
ह्यूनेस्टली स्पीकिंग अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने कभी किसी के हैंड सॉरी पास्ट पेपर्स नहीं पढ़े, किसी के नोट्स नहीं पढ़े, फाइल्स नहीं पढ़ी, क्योंकि मुझे लगता है कि हर एक के अपने थॉट्स होते हैं, अपनी ओपिनियंस होती हैं। किसी को कोई चीज़ इंपॉर्टेंट लगती है, किसी को कोई चीज़ इंपॉर्टेंट लगती है और हर एक ने अपने हिसाब से फिर नोट्स बनाए होते हैं। लेकिन जो हमारा पेपर होता है ना, वो हैंड आउट्स के बीच में से बनना होता है। अगर आपका सिलेबस वही है, आपके हैंड आउट्स वही है, कोर्स वही है, तो फिर पास्ट पेपर भी तो उसी में से ही आए हैं। जो लोगों ने फाइल्स बनाई हैं, नोट्स बनाई हैं, वो भी तो उसी के हैंड आउट्स के बीच में से ही आए हैं। लेकिन अगर आप अपने हैंड आउट्स कर लेंगे ना, ये सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। आपके पास्ट पेपर्स भी, ये सारी फाइल्स भी, एमसीक्यूज़ भी, शॉर्ट क्वेश्चंस भी, लॉन्ग क्वेश्चंस भी, और किसी भी चीज़ को देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप बैठे रहते हैं अपने इसके ऊपर, पास्ट पेपर्स के ऊपर, तो जस्ट वहाँ से आपका जो एमसीक्यूज़ हैं ये कवर होंगे। बाकी शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन छोड़ कर आने हैं नहीं ना, तो उसके लिए जस्ट अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करें। आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है, clarity of mind and clarity of thoughts. अगर ये दो चीज़ें आपके पास हैं, किसी पुरसकून जगह पे बैठ के आप पढ़ रहे हैं, तो यकीन जाने एक से डेढ़ घंटे में आपके सब्जेक्ट की तैयारी हो सकती है। अब तो सिलेबस भी काफ़ी कम हो गया है। मैं जानती हूँ कि सब्जेक्ट थोड़ा सा मुश्किल है, इसमें बहुत बहुत कॉन्सेप्ट्स की ज़रूरत है, लेकिन आप अपने क्विज़ को देखिएगा, ये जो करंट पेपर्स आ रहे हैं इन टॉपिक्स को थोड़ा सा पकड़ लीजिएगा, थोड़ा सा इनका कॉन्सेप्ट ले लीजिएगा। लेकिन इस बात को माइंड में रखिएगा कि हर एक की अपनी लक होती है। किसी का तो फिफ्टी परसेंट पेपर पास्ट पेपर में से आ जाता है, फिफ्टी परसेंट पेपर हैंड आउट्स में से आ जाते हैं, किसी का सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का रेशो बना के पेपर डन कर दिया जाता है, और किसी का तो जस्ट ज़रा सा टच किया जाता है पास्ट पेपर्स को, यानी एक से दो एमसीक्यूज जस्ट बीच में से डाले जाते हैं, बाकी हैंड आउट्स के बीच में से ही आता है। मैं जस्ट आपको इसलिए इतना फोकस दे रही हूँ इस बात पे कि अपने हैंड आउट्स को रीड करें, क्योंकि पेपर वहीं से ही आएगा। कोई क्वेश्चन दिया होता है जैसे कि, तो वो मीन्स कि किसी कंडीशन के थ्रू या एग्जाम्पल के थ्रू पूछा जाता है। सेम एज it is वैसे क्वेश्चन नहीं आते। होता क्या है ना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है जो मैं आपको बता रही हूँ कि total twenty five, thirty, thirty five, forty questions की लिस्ट बनी होती है। तो उसके बीच में किसी के पीछे एग्जाम्पल लगा देते हैं, किसी के पीछे वर्डिंग चेंज कर देते हैं, या कोई कंडीशन लगा के, स्नैरियो लगा के, तो उसके कहते हैं कि इसके तनाजुर में आपने इसकी वजाहत करनी है। होता उसका वही सोल्यूशन है, लेकिन स्टूडेंट पजल हो जाता है। तो ये सब चीज़ें आपको कैसी आएंगी कि जब आप अपने हैंडआउट्स को पढ़ेंगे। अगर आप अपने पास्ट फाइल्स को पढ़ेंगे, पास्ट पेपर्स को पढ़ेंगे, तो उससे यकीन जाने आपका एक से दो नंबर ही आ सकता है, तीन से पाँच नंबर ही आ सकते हैं, ज़्यादा नहीं आ सकते। लेकिन अगर आप अपने हैंडआउट्स को पढ़ेंगे तो फिर आपके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। होप्स हो कि आपको एमसीक्यूज़ वाली बात समझ आ गई होगी। अब शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन में एक ट्रिक यूज़ होती है। इसमें ज़्यादा डिटेल वाले क्वेश्चन नहीं पूछे जाते या डिफरेंस वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं या एग्जाम्पल के थ्रू पूछे जाते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि कोई एग्जाम्पल दे देंगे पीछे और कहेंगे कि इसके तनाजुर में इसकी वजाहत करें। अब लिखना आपने वही होगा, लेकिन बीच में आप पज़ल हो जाएंगे कि अब मैं इसके बीच में क्या लिखूँ। और इसमें बुलेट पॉइंट्स वाले क्वेश्चन दिए जाते हैं या फिर एक एग्जांपल दी जाती है और कहते हैं कि इसका बस नाम बता दें कि ये इसके बीच में कौन सा मैनेजर यूज़ हो रहा है, मैनेजर की कौन सी एचआर मैनेजर की कौन सी टाइप यूज़ हो रही है, तो फिर आपने जस्ट वो बताना होता है और उसके आपको तीन मार्क्स मिल जाते हैं। जस्ट अपने हैंड आउट्स को रीड करें, जल्दी से क्वेश्चन पेपर को देखते हैं, थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाएगा कि पेपर किस टाइप का आएगा। Why employees are afraid to hire the disabled employees. अगर आपने पढ़ की हो इस बार की असाइनमेंट तो आपको थोड़ा बहुत इधर से रिलेट कर जाएगा ये वाला question. How the managers can increase the group cohesive cohesiveness. Question number three, how the job analyst can use the diary method for the essential characteristics. इस सब्जेक्ट के ऊपर मैं बेतहाशा वीडियोस बना के डाल चुकी हूँ, अगर आप उनको भी देखें तो वहाँ से भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। इसके जो एलएमएस पे अपने क्विज़ होते हैं उनको भी पढ़ लें, उधर से आती हैं चल जाते हैं, कभी सात आठ आ जाते हैं, लेकिन अगर वहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते तो जस्ट अपने हैंड आउट्स को पढ़ लें, अपने जो रिसेंटली क्विज़ हैं उनको कर लें। मेरा खुद भी जब क्विज़ होती हैं तो मैं उनको सेव कर लेती हूँ और फिर जब पेपर आता है तो उधर से एक दो बार रीड कर लेती हूँ, मेरे लिए आसानी हो जाती है और असाइनमेंट के क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट होता है उसको क्लियर कर लें। How the managers can become the better decision makers, और मैनेजर्स कैसे अच्छे डिसीजन मेकर्स हो सकते हैं। अगर आपने अपनी असाइनमेंट की हो तो ये क्वेश्चन भी वहीं से रिलेट करता है। अब देख लें एक पेपर में ये दो क्वेश्चन आपकी असाइनमेंट के बीच में से आए हैं। अब अगर आप ऑब्जेक्टिव की तरफ बढ़ें तो देखिएगा कितने पेपर उधर से क्वेश्चन आएंगे। Does the strategic human resource management have a positive impact on the organization? Provide the solid arguments. आपको बताऊँ ये स्ट्रेटजिक ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट वाला जो है टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एचआर मैनेजर वाला और एक ये वाला टॉपिक बहुत ज़्यादा, मीन्स कि एचआर मैनेजर के बीच में से कोई भी चीज़ पूछ लेते हैं, उसके स्टेप्स पूछ लेते हैं, फंक्शंस पूछ लेते हैं, टाइप्स पूछ लेते हैं, कुछ भी आ जाते हैं। तो इस टॉपिक को लाजमी कर लीजिएगा। यहाँ से दूसरा पेपर स्टार्ट हो रहा है, steps of human resources planning, responsibilities of HR manager. ये भी आपकी पिछली से पिछली इस बार से पिछली बार वाली असाइनमेंट का क्वेश्चन था कि एचआर मैनेजर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, functions of human resources management का मैनेजर की क्या मतलब फंक्शंस हैं उसके, और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट मैंने ऊपर भी आपको बताया कि टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बीच में से दो लॉन्ग क्वेश्चन आए हुए थे। और अब थर्ड पेपर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। लॉन्ग में हायरिंग प्रोसीजर लिखना था कि किस तरह इफ़ेक्टिव हायरिंग होती है। अभी देखते हैं इफ़ेक्टिव हायरिंग, ये एचआर मैनेजर के बीच में जो हायरिंग वाला टॉपिक है उधर से ही क्वेश्चन आ रहा है। एचआर के फंक्शंस लिखने थे और लास्ट में इमोशनल पर्सनैलिटी और उसके नेगेटिव और पॉजिटिव इम्पैक्ट्स लिखने थे। बाकी शॉर्ट में एक हायरिंग का ही रिपीट से रिलेटेड ही एक क्वेश्चन रिपीट हुआ था, तो कि उसके जो स्टेप है इसके बाद कौन सा स्टेप आता है। देखें इस टॉपिक को अच्छे तरीके से कीजिएगा, जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं अगेन सुन लें कि अपना क्विज़ वन, क्विज़ टू और असाइनमेंट का क्वेश्चन अच्छे से कीजिएगा। उसके बाद जस्ट हैंडआउट्स को पढ़ लीजिएगा कि अब हैंडआउट्स भी इतने बीच में इतना ज़्यादा लिखा हुआ है उसको हम कैसे कवर करें। तो इसका सिंपल सा सोल्यूशन ये है कि आप जस्ट उसकी कॉन्सेप्ट जहन में रख लें कि इस टॉपिक में ये बात हो रही है, ये काम हो रहा है, इसका ये पर्पज़ है। जस्ट मोटे मोटे पॉइंट्स अपने माइंड के बीच में रख लें, इंशाल्लाह आपका पेपर हो जाएगा। और अपने करंट पेपर्स को थोड़ा सा देख लें तो आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा कि पेपर यहाँ से आ रहा है, ये टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी जो यही चीज़ें हैं। और लास्ट में एक काम कीजिएगा कि जानमाज़ बिछाइएगा, अल्लाह ताला से दुआ कीजिएगा, दो नफल पढ़ के जाइएगा, इंशाल्लाह आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। अल्लाह ताला किसी की मेहनत को रायगा नहीं जाने देते। तो मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। आगे भी जो पेपर्स आते जाएंगे आपके साथ शेयर करती जाऊँगी और मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।